You can't stop ageing but you can age gracefully, यानी आप अपनी बढ़ती हुई एज को रोक तो नहीं सकते, लेकिन आप इसे ग्रेसफुली ओन ज़रूर कर सकते हैं। और इसके लिए आपको अपनी उम्र के साथ साथ अपनी पर्सनालिटी के अंदर, अपने लाइफस्टाइल के अंदर कुछ ऑल्टरेशंस, कुछ चेंजेस और कुछ मॉडिफिकेशंस लानी होती हैं। और जब आप ये चेंजेस या तब्दीलियाँ अपने अंदर लेकर आते हैं ना, तो डेफिनेटली आप अपनी पर्सनालिटी में कुछ इम्प्रूवमेंट, बेटरमेंट और फर्दरेंस को फील करते हैं। और इस तरह आप दोनों तरीकों से, यानी फिजिकली और मेंटली हैप्पी, हेल्दी और रिलैक्स रहते हैं। आज के व्लॉग में आपके साथ कुछ ऐसे टिप्स और हैबिट्स शेयर कर रही हूँ जिनको फॉलो करना आपके लिए अंडर बजट होगा और सबसे बड़ी बात इजी होगा, क्योंकि एक होम मेकर के लिए ना अपनी पर्सनालिटी के लिए टाइम निकालना बहुत मुश्किल होता है। सो, आज के व्लॉग में कुछ ऐसी हैबिट्स आपके साथ शेयर करूंगी जिनको फॉलो करके ना आप अपनी पर्सनालिटी में खुद एक चेंज, एक डिफरेंस देखेंगी। बट कंडीशन इज़ कि आपने इन सभी पॉइंट्स को, सभी हैबिट्स को एक्नॉलेज करना है। देखें, हर एज की ना एक ग्रेस और एक अट्रैक्शन होती है। अगर आप अपनी एज से कम नज़र नहीं आती तो एटलीस्ट इतना नज़र आए जितनी आपकी एज है, क्योंकि आफ्टर थर्टीज़ आपकी बॉडी में, इमोशंस में और मूड में कुछ चेंजेस आती हैं कि अगर आपने इन्हें बर वक्त ना ट्रीट किया, इनकी तरफ तवज्जो ना दी, तो आप जल्दी एजिंग प्रोसेस की तरफ जाने लगते हैं। और घर के सभी अफराद का ख्याल रखते रखते ना आप स्पेशली अपनी पर्सनालिटी को बिल्कुल निगलेक्ट करती हैं। और यंग नज़र आने या एटलीस्ट जितनी आपकी एज है उतना नज़र आने के लिए ना आपको अपने लाइफस्टाइल को, अपनी डेली रूटीन को थोड़ा सा इम्प्रूव करना पड़ता है, अपने खाने के स्टाइल को बेहतर करना पड़ता है और ख़ुद को थोड़ा सा टाइम भी देना होता है। और इन सब चीज़ों के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपके पैसे बहुत ज़्यादा लगें या टाइम बहुत ज़्यादा लगे, आपको बस थोड़ा सा अटेंटिव रहना पड़ता है और एक्टिव रहकर ना अपने स्केड्यूल और टाइम टेबल के अकॉर्डिंग अपने सारे कामों को थोड़ा सा मैनेज करना होता है। और जब आप अपने कामों को मैनेज करना सीख जाएंगी तो आपके पास डेफिनेटली अपने लिए भी थोड़ा बहुत टाइम डेली बेसिस पर निकल आएगा, क्योंकि आफ्टर थर्टीज़ या ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट के बाद ना आपकी बॉडी के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आना स्टार्ट हो जाती हैं regarding health, regarding your immunity. और इस एज में आपको अपनी डाइट का, अपनी एक्सरसाइज का और अपनी ओवरऑल हेल्थ का ज़रूर ख्याल रखना होगा। सो, आज मैं इन्हीं टिप्स और हैबिट्स के बारे में बता रही हूँ जो आपकी हेल्थ और आपकी इंटरनल और एक्सटर्नल grooming के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखें, grooming का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आपकी स्किन अच्छी हो, आपके बाल अच्छे हों, आपने अच्छे से कपड़े पहने हों, आपने ज्वेलरी बहुत अच्छी सी पहनी हो, बल्कि पर्सनल grooming का मतलब है आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी, आपका कम्युनिकेशन स्टाइल, आपका रूटीन और आपकी health. Anyhow, on the move to first habit और टिप, यहाँ पर मैं आपको एक बहुत ज़बरदस्त low cost home made lotion बताने जा रही हूँ, क्योंकि वेदर चेंज हो रहा है, विंटर्स आ रही हैं और हमें इन टाइप के लोशंस की बहुत ज़रूरत रहती है। ये बिल्कुल low cost under budget lotion है और जो बाज़ार में लोशंस मिलते हैं ना उनसे बहुत बहुत बेहतर है। इसमें जस्ट फोर टू फाइव इंग्रेडिएंट्स जाते हैं और ये आपके घर में ही मौजूद होते हैं, और अगर नहीं भी है ना तो आप इन्हें बाय कर लें, क्योंकि ये बहुत लंबे अरसे तक चलते हैं, बहुत थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी इनकी यूज़ होती है। मैं ये homemade lotion चार पाँच साल से यूज़ कर रही हूँ और मैंने बिल्कुल बाज़ार का lotion कभी नहीं लिया। लिटरली मैं अपनी बच्चियों के भी यही लगाती हूँ।
आप एक दफ़ा इसे यूज़ करके बना के देखें, बनाना भी इजी है, यूज़ करना भी इजी है और आपकी स्किन पर बहुत अच्छा इफेक्ट देता है, स्पेशली इन विंटर्स। इसके लिए आपको दो चम्मच कोई सा भी जो भी एलोवेरा जेल आपको पसंद हो वो लेना है। उसके बाद आपने one tablespoon olive oil लेना है, one tablespoon almond oil and one tablespoon coconut oil और हाफ टी स्पून ना आपने इसमें ग्लिसरीन का ऐड करना है। ग्लिसरीन थोड़ी कम क्वांटिटी में आपने ऐड करनी है। अच्छा, इन सब चीज़ों को ना अब आपने अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेना है, चम्मच से ना मिक्स कर लें। अगर इन केस कोई एक ऑयल आपके पास मिसिंग भी है ना तो कोई बात नहीं, आप इसे ओमिट कर सकते हैं। अच्छा, काफ़ी घरों में ना ऑलिव ऑयल या कोकोनट ऑयल नहीं भी अवेलेबल होता, तो आपने टेंशन नहीं लेनी, ये दोनों ऑयल आप ओमिट कर सकते हैं। आप जस्ट आलमंड ऑयल यूज़ कर लें या ये छोटी छोटी बॉटल्स में भी मिलते हैं, आप वो मार्केट से परचेज़ कर लें, जिस भी कंपनी का आपको पसंद हो। अब सुबह उठकर मुंह हाथ धोकर ना डेली आप इसे फेस पर और हाथों पे, पाँव पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं, तो ये बहुत ही अच्छा रहता है। बिलीव मी, एक दफ़ा ज़रूर बना कर देखिएगा। और ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, ये मैं अपनी घर की चीज़ों से ही बना रही हूँ, घर पे जो ऑयल्स होते हैं, इसलिए मैंने आपको भी बताया है। अच्छा, आगे ना मैं आपको homemadeoil भी बताऊँगी। मैं अपनी बच्चियों के बालों पर ये लगाती हूँ और उनके बाल माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं। Anyhow, moving to the next habit और टिप, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी हेल्थ के हवाले से, आपकी इम्यूनिटी के हवाले से। यार अपनी हेल्थ पे बहुत तवज्जो देने की कोशिश किया करें, क्योंकि मैंने अपनी जो अर्ली थर्टीज़ थी ना उनको इसी तरह ज़ाया किया है, बिल्कुल तवज्जो नहीं दी मैंने अपने ऊपर। और अब क्या होता है, ऑस्टियोपोरोसिस का अमल जल्दी शुरू हो जाता है और हमारी हड्डियों में पेन रहता है। तो सिंपली आपने क्या करना है, अगर आपके पास टाइम नहीं है ना, बस थोड़े थोड़े से नट्स लेकर रख लेने हैं, जो भी अफोर्डेबल आपको लगें या आपको खाने में पसंद हो। अब जैसे ये ब्लैक चने हैं, ये काफ़ी अफोर्डेबल हैं। इसके अलावा वॉलनट या मूंगफली भी इतनी महंगी नहीं होती, काफ़ी अफोर्डेबल होती है और हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा मिलती भी है। तो आपने इन चीज़ों को ना अपनी डाइट में ज़रूर रखना है। ब्लैक चने you know आपकी बोन्स की हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं और इनमें प्रोटीन रिच होते हैं। ये अगर आप डेली बेसिस पर मुट्ठी भर चने खाएं ना तो ये आपकी डाइट के लिए भी बहुत अच्छे हैं और अगर वेट रिड्यूस करना है तब भी ये बहुत अच्छे हैं और बच्चों या बच्चियों की हाइट इंक्रीज़ करने के लिए भी उनको ये दिया करें। अच्छा, ये जो वाइट मखाने हैं, फूल मखाने इन्हें कहा जाता है, ये मैंने अपने लास्ट व्लॉग में इसको डिटेल से आपको बताया था। इनका इंटेक यानी कंज्यूम करना तो बढ़ती हुई एज के लिए बहुत अच्छा रहता है क्योंकि इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, प्रोटीन रिच है। सिंपली आप रात को दूध में भिगो के रखते हैं और सुबह आप ये दूध और फूल मखाने खा लें तो आपकी हड्डियों की जो हेल्थ है ना वो बहुत अच्छी रहेगी और आप जल्दी जो थकन फटीग फील करते हैं ना तो वो भी नहीं करेंगे। And now moving to the next tip which is applying sunscreen. हम लोग बहुत अवॉइड करते हैं, सनस्क्रीन यूज़ नहीं करते, कोई ना कोई सनस्क्रीन अपनी लाइफ में ज़रूर ऐड इन रखें। मैं पहले ना एक फेमस कंपनी का सनस्क्रीन यूज़ कर रही थी, लेकिन वो मुझे अच्छा नहीं लगा क्योंकि बहुत वो वाइट कास्ट छोड़ रहा था और स्टिकी भी था ना। मेरी बच्चियां भी कहती थी मम्मा ये मैं नहीं लगा के स्कूल जाऊंगी क्योंकि इससे ना स्किन पे वाइटनेस आ जाती है। तो उसकी रिप्लेसमेंट में मैंने organic bloom का ये सनस्क्रीन यूज़ करना स्टार्ट किया है। इसके रिजल्ट्स बहुत अमेजिंग हैं। ये S P F more than forty है और डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है। And its best part is ये बिल्कुल नॉन स्टिकी है और वाइट कास्ट आपकी स्किन पर नहीं छोड़ता। आप देख सकते हैं कि कितनी स्मूथ और सॉफ्ट हो गई है स्किन और इसकी प्राइस भी बहुत रीजनेबल है, it's just for seven fifty rupees. और Sana10 का आप कोड यूज़ करेंगे तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। डेली बेसिस पर सनस्क्रीन लगाना बिलीव मी बहुत ज़रूरी होता है, चाहे आप बाहर जाएं या ना जाएं। और बच्चों को भी स्पेशली जब स्कूल जाते हैं ना तो ज़रूर लगाया करें। ये ऑल स्किन टाइप के लिए है, किड्स के लिए भी उतना ही इफेक्टिव है। मैं भी अपनी बच्चियों के लिए ये यूज़ कर रही हूँ और मुझे बहुत इसके बेनिफिशियल रिजल्ट्स मिले हैं। So this sunscreen is highly recommended from my side, क्योंकि मैंने इसे पर्सनली यूज़ किया है। अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो organic bloom की इंस्टा आईडी, इनकी वेबसाइट और व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और Sana10 का कोड यूज़ करेंगे ना तो टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको जनरेट हो जाएगा। Moving to the next habit और टिप, अपनी डेली लाइफ में या एक दिन छोड़कर दो दिन छोड़कर कोई सा भी लेंटिल सूप ज़रूर पिया करें, यानी दालें अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूडेड रखें। स्पेशली मूंग और मसूर की दाल जो लेंटिल सूप कहलाता है, तो इस सूप को ज़रूर कंज्यूम किया करें, या दालें या चने, ब्लैक या वाइट चने, क्योंकि ये प्रोटीन रिच होते हैं तो ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे रहते हैं। दालों का सूप, लेंटिल सूप या ये जो चने होते हैं ना, इनके साथ अपने सैलड को भी ज़रूर इंक्लूड रखा करें। सैलड्स का क्योंकि रफेज बहुत ज़्यादा होता है तो आपका पेट ना थोड़ा सैलड खा के ही जल्दी भर जाता है, तो आपका वेट भी मेंटेन रहता है। और सैलड तो ऑफ कोर्स ब्लड को भी प्यूरिफाई करता है और स्किन को अल्टीमेटली अच्छा इफेक्ट देता है। प्रोटीन इनटेक के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप गोश्त ही खाएं, अगर वो अफोर्डेबल नहीं भी होता तो आप लेंटिल सूप्स या दालें वगैरह कंज्यूम करें जो प्रोटीन रिच होती हैं। और इसी तरह अंडों को भी अपनी डेली लाइफ में ज़रूर शामिल करें। Moving to the next habit और टिप, सुबह उठकर ना अगर आप पाँच से सात दाने आलमंड्स के अपने लिए सोक करके रख दें तो ये आपके हेल्थ के लिए, आपकी इम्यूनिटी के लिए, ब्रेन फंक्शनिंग के लिए बहुत अच्छा रहता है। और आलमंड्स को ना हमेशा सोक करके ही खाया करें, इसी तरह कंज्यूम करने के इसके इतने बेनिफिट्स नहीं मिलते जितने सोक्ड आलमंड के होते हैं। सोक्ड आलमंड ना आपके लिए एंटी एजिंग का काम करते हैं, रिंकलिंग को डिक्रीज करते हैं, पिगमेंटेशन को डिक्रीज करते हैं और हाइड्रेशन को इंक्रीज करते हैं। और आपकी ब्रेन हेल्थ के लिए तो ये आपको पता ही है कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बचपन से ही सुना है कि इनसे आपका जो हाफिज़ा है या आपके जो किसी भी चीज़ को याद रखने की पावर है ना वो इंक्रीज़ रहती है। इसके साथ साथ ये हार्ट हेल्थ के लिए भी बहुत ज़रूरी होते हैं। अब आपको पता है हर एज में ही हार्ट अटैक्स हो रहे हैं, तो इसको अपनी डेली लाइफ में रूटीन में शामिल रखें ना तो आप इन टाइप के रिस्क से भी बच सकते हैं। और अगर बच्चों को भी आपने आलमंड्स खिलाने ना तो हमेशा सोक करके खिलाएं, ऐसे ही ना दे दें, और सात से नौ दाने बच्चों को रोज़ दें। And now coming to the next habit, और ये बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बेनिफिशियल है स्पेशली बच्चियों के और आपके हेयर ग्रोथ के लिए और हेयर की मेंटेनेंस के लिए। अच्छा, मैं ये ऑयल ना काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ। ये भी बस घर में ही जो आपके ऑयल्स रखे हुए होते हैं ना उन्हें मिक्स करके आपने लगाना है। वीकली एक दफ़ा वीक में लगा लें या ट्वाइस अ वीक लगा लें, और कोशिश करके ना बच्चों के ओवरनाइट oil लगा के रखा करें, ये नहीं कि एक घंटा लगाने के बाद सर धो लिया, उससे ना ऑयल के बेनिफिट्स अच्छी तरह से आपको नहीं मिलते। अच्छा, इसके लिए आपने सब ऑयल्स को ना बराबर क्वांटिटी में ले लेना है। लाइक सरसों का तेल आपने लेना है, उसके बाद आपने आलमंड ऑयल लेना है और ये कुकिंग ऑयल है जो आपने ऐड करना है बराबर क्वांटिटी में। और इसके साथ साथ कोकोनट ऑयल और ऑलिव ऑयल भी आपने बराबर क्वांटिटी में इस्तेमाल करना है। अगर ऑलिव ऑयल आपके पास नहीं है तो उसे स्किप कर दें, जो भी ऑयल्स अवेलेबल हैं, तीन ऑयल हैं आप वो ऐड कर लें या चार हैं तो उनको मिक्स कर लें, कोई मसला नहीं है। अच्छा, मेरे पास भी ना ये जो ग्रीन बॉटल है ना ये ऑलिव ऑयल की है और ये काफ़ी कम रह गया था तो मैंने कम क्वांटिटी में ही यूज़ किया है। नो मैटर, आप कोई सा भी ऑयल आगे पीछे क्वांटिटी भी कर लें, इसमें कोई मसला नहीं है। ऑयल ही है, नेचुरल सोर्सेज हैं सब। इन सभी तीनों चारों या पांचों ऑयल्स को मिक्स करके ना आप किसी भी कंटेनर में, जार में या बॉटल में सेव कर लें। अच्छा, मेरे पास ये बॉटल ना जैम की है एक्चुअली, आयशा ने ना इसका लेबल रिमूव कर दिया था और इसके लिड के ऊपर भी अपना कोई स्टिकर लगा लिया था, तो ये बड़ा अच्छा सा जार बन गया था। अच्छा, अब इस homemadeoil को आपने इस्तेमाल कैसे करना है, आपने ना मसाज करना है बच्चों के या अपने स्कैल्प के ऊपर फाइव टू टेन मिनट्स के लिए। जितना अच्छा आप बच्चों के या अपने सर पर इस ऑयल का मसाज करेंगे ना, उतनी ज़्यादा आपकी ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज़ होगी और आपके बालों की ग्रोथ और इनकी टेक्सचर और नेचर अच्छी होगी। अच्छा, इस तरह ना आप बच्चियों के मांग निकाल कर और अच्छे से मसाज किया करें। मैं भी आयशा हानी के और अपने मसाज वीकली कर लेती हूँ और ओवरनाइट मैं इसे छोड़ देती हूँ, नेक्स्ट डे फिर मैं सर वॉश कर देती हूँ इनका। इस ऑयल को बनाने में भी कोई लंबा चौड़ा प्रोसीजर नहीं है, जैसे आपने चार से पाँच ऑयल को मिक्स करके ना स्टोर करके रख लेना और वीकली इसे अप्लाई करना है। सो, ये ऑयल ना मुझे बड़ा अच्छा लगता है, बहुत इफेक्टिव है, बनाना भी आसान है, तो मैंने आप लोगों के साथ भी इसीलिए शेयर किया है क्योंकि मैं वही चीज़ शेयर करती हूँ जो मैं खुद यूज़ कर चुकी होती हूँ या कर रही होती हूँ। And now on the move to next habit और टिप, दिन के सारे काम करके जिस तरह हम थक जाते हैं ना, एग्जॉस्ट हो जाते हैं, इसी तरह हमारी स्किन भी एग्जॉस्ट हो जाती है और डर्ट फ्री नहीं रहती। तो अपनी एग्जॉशन और थकन को दूर करने के लिए जिस तरह आप रात भर रेस्ट करती हैं ना, इसी तरह आपकी स्किन को भी थोड़ी सी पैम्परिंग की ज़रूरत होती है। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप कोई नाइट क्रीम डेली बेसिस पर यूज़ करें। मैं organic bloom की ये इवन आउट क्रीम यूज़ कर रही हूँ। नाइट क्रीम को निगलेक्ट करना हमारी स्किन के लिए अच्छा नहीं होता क्योंकि दिन भर की जो डर्ट और हमारे डेड स्किन सेल्स होते हैं ना, वो रात को ही रिपेयर होते हैं और जब हम एक अच्छी नाइट क्रीम यूज़ करते हैं तो हमारी स्किन बहुत अच्छे तरीके से पैम्पर होती है और सुबह एक फ्रेश ग्लोइंग स्किन हमें मिलती है। अच्छा, इस क्रीम को ना मैंने पर्सनली यूज़ किया है, इसके बहुत अच्छे इफेक्ट्स मुझे मिले हैं, तो सोचा आपके साथ भी शेयर करूं। अगर आपकी स्किन थोड़ी डार्क हो गई है या डार्क स्पॉट्स हैं, पैचेस हैं या इवन आपके अगर फ्रैकल्स हैं ना, झाइयाँ हैं या मेलाज्मा है, तो ये इसको बड़े अच्छे तरीके से ट्रीट करती है। इसका नाइट फार्मूला ना आपके स्किन टोन को बैलेंस रखता है, यानी जो अनइवन स्किन टोन हो गई होती है ना, उसको बड़े अच्छे तरीके से ये बैलेंस करता है और एक्सेसिव सीबम को भी रिमूव करता है।
ये देखें कितने अच्छे तरीके से इसका ये क्रीमी टेक्सचर स्किन में एब्जॉर्ब हो जाता है, नॉन स्टिकी है और स्किन को बहुत रिफ्रेशिंग और ग्लोइंग कर देता है। इसकी प्राइस भी बाकी क्रीम्स के हिसाब से काफ़ी रीज़नेबल लगी मुझे। It's 1850 ओनली और Sana10 का कोड यूज़ करने से आपको 10% डिस्काउंट भी मिलेगा। सो आपने भी अगर अपनी स्किन टोन को इवन आउट और बैलेंस रखना है तो इसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। आप लोगों की आसानी और ऑर्डर करने के लिए मैंने organic bloom की वेबसाइट, इनका Insta link और WhatsApp number अपने discount code के साथ डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है। नेक्स्ट हैबिट इज़ अपनी हेल्थ और इम्यूनिटी को इंक्रीज़ करने के लिए डेली बेसिस पर एक्सरसाइज करें। एक्सरसाइज नहीं कर सकते तो एटलीस्ट 10 टू 15 मिनट्स की वॉक ज़रूर रखें। इन 15 मिनट्स में ना तो आपके पैसे लगेंगे और ना ही टाइम इतना कोई ख़ास लगेगा। You need just 10 to 15 minutes. जिस तरह नींद और खाना आपकी हेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट है ना, बिलीव मी, इसी तरह आपके लिए वॉक या फिर एक्सरसाइज करना भी बहुत ज़रूरी है। सो, आज की वीडियो को यहीं पे ख़त्म करती हूँ। होप ये हैबिट्स आप अपनी डेली लाइफ में इंक्लूड करने की कोशिश करेंगी। अच्छी लगी हो वीडियो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। And if you are new on my channel, please do subscribe. See you very soon with a brand new content in the next video inshallah. Till then, stay happy, stay fit and take very good care of yourself. Allah Hafiz.